हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिल्पा और shilufoodbook चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, हमें लेना है एक आम जो कि एकदम पक्का और मीठा होना चाहिए। तो ये मैंने केसर आम लिया है। इसे अच्छे से धोकर हम टुकड़े करके इसकी प्योरी बना लेंगे। तो ये देखिए, मैंने मिक्सर में इसकी प्योरी बना ली है। इसमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है हमें। तो एक कटोरी हमने आम की प्योरी ली है और साथ में लेंगे एक कटोरी रेगुलर रोटी का जो गेहूं का आटा आता है वो। तो उसी मेजरमेंट से ले एक कप प्योरी के साथ एक कप गेहूं का आटा और लेंगे वन फोर्थ कप रवा। तो आपके पास जो भी रवा या सूजी जो भी है उसे ऐड करें और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए, केसर आम लिया है मैंने, इसलिए इसका नेचुरल कलर आएगा, बहुत ही अच्छा कलर आता है। और आपके पास अगर केसर आम नहीं है तो कोई भी आम ले सकते हो। अब इसके अंदर हम डालेंगे दूध। तो दूध हमें यहाँ पे गुनगुना लेना है, ज़्यादा गर्म भी नहीं और ना ही ठंडा दूध। और एक कटोरी दूध लेंगे अभी हम, फिर आगे हमें ज़रूरत लगी तो और दूध ऐड करेंगे। और इसे अच्छे से विस्क कर लेंगे जिससे इसमें कोई गट्ठे ना रहे। बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर वाला हमें बैटर बनाना है। ये देखिए, अभी हमें थोड़ा गाढ़ा लग रहा है ये मिश्रण। हमें इडली डोसा का जो बैटर होता है वैसा बैटर तैयार करना है। तो और थोड़ा दूध ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पे हमने जो रवा ऐड किया है वो भी अभी दूध दूध को एब्जॉर्ब करेगा, तो इसलिए हमें थोड़ा एक्स्ट्रा दूध ऐड किया है। अब इसे हम ढक कर पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारा बैटर सोक हो रहा है अच्छे से, तब तक हम एक चाशनी तैयार करेंगे। तो उसके लिए लेंगे एक कटोरी शक्कर और शक्कर डूबे उतना पानी लेना है और उसे गैस पे गर्म करने के लिए रख लेंगे। और ये देखिए, हमारी शक्कर और पानी अच्छे से गर्म हो रहे हैं, उबलने लगे हैं। अब इसके अंदर डालेंगे इलायची पाउडर। तो तीन चार इलायची को हमने शक्कर के साथ ही पीस लिया है, उसे ऐड कर लेंगे इसमें, अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर उबलने देंगे। और ये देखिए, हमारी जो चाशनी है वो थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है, चिपचिपी हुई है, लेकिन अभी एक दो मिनट और पकाएंगे इसे, जिसे हमें एक तार की चाशनी बनानी है। तो ये देखिए, अब लगभग चाशनी तैयार हो चुकी है। हम चम्मच पे थोड़ी चाशनी ले लेते हैं और उसे थोड़ा ठंडा करने के बाद चेक करेंगे। और हम इस चाशनी में डालेंगे एक चम्मच नींबू का जूस, जिससे हमारी चाशनी जो है उस क्रिस्टलाइज ना हो। और गैस इसी टाइम बंद कर देंगे। और हमने चम्मच पे जो चाशनी ली है उसे चेक करेंगे।
तो हमें हाथों में इस तरह से तार बना के चेक करना है। ये देखिए तार बन रहा है, मतलब चाशनी हमारी बिल्कुल रेडी है। अब एक नॉनस्टिक पैन लेंगे जिसमें हम घी डालेंगे और उसे गैस पे गर्म करने के लिए रखेंगे। तो अभी हम मालपुआ बना रहे हैं, तो मालपुआ या जलेबी ऐसी कोई मिठाई आप बना रहे हो तो याद रखें कि जो बर्तन हम ले उसे फ्राई करने का वो नीचे से फ्लैट हो ताकि उसका सेफ मेंटेन रहे। तो इस तरह से नीचे से सीधे सीधा हो ऐसा बर्तन ही पसंद करें आप। और ये हमारा बैटर भी देखिए अच्छे से स्मूथ हो चुका है, रवा भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, घुल गया है एकदम। तो इसमें डालेंगे स्पिंच ऑफ कुकिंग सोडा। तो यहाँ पे सोडा हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चुटकी जितना ही डालना है और अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप सो, सोडा ना भी डालो तो भी कोई बात नहीं, लेकिन सोडा डालने से एक आपका मालपुआ जो है वो एकदम जालीदार और फुला फुला सा बनेगा। तो ये देखिए हमारा घी गर्म हो चुका है, तो उसमें हम इस तरह से मालपुए रखेंगे। तो एक एक चम्मच भर के इस बैटर को हम इस गर्म घी में ऐड करेंगे। ये देखिए परफेक्ट बैटर बना है। अगर आपका बैटर पतला होगा तो आपके मालपुओं का शेप ठीक से नहीं बनेगा और गाढ़ा होगा तो अच्छे से फैलेगा नहीं। तो बस इस कंसिस्टेंसी का बैटर बनाइए आप, तो परफेक्ट मालपुए बनेंगे आपके। और चम्मच की सहायता से इस तरह से ऊपर थोड़ा घी डालते रहे ताकि ऊपर से भी अच्छी जाली बनेगी। ये देखिए इस तरह से बबल्स आने लगे हैं और नीचे से लगभग हमारे मालपुआ बन गए हैं। तो इसे हम पलटा देंगे। तो आप किसी भी स्विचुला से या इस तरह से तवे से इसे पलटा दें। और ये देखिए एकदम सुनहरे और एकदम नेचुरल ऑरेंज कलर के मालपुए बनके रेडी हुए हैं। और दूसरी तरफ भी लगभग पक चुके हैं, तो हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए बढ़िया से सिक चुके हैं दोनों तरफ से, तो इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे आप घी के बदले ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन जब भी हम मिठाई बनाते हैं तो उसे घी में बनी मिठाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए मैंने घी यूज़ किया है। अब इस स्टेज पर अगर आपको घी कम लग रहा है तो, तो दूसरा ऐड कर सकते हो, वरना इसी में हम और भी मालपुए बना लेंगे। तो ये देखिए हमने दूसरे भी मालपुए इसमें रख लिए हैं और ये हमारे मालपुए पक रहे हैं, तब तक हम आगे की प्रोसेस करते हैं। तो ये हमारी जो चाशनी है वो अभी गुनगुनी है, हल्की गर्म है, तो उसके अंदर हम ये हमारे गर्मा गर्म तैयार किए हुए मालपुए हैं उसे रख लेंगे। और जितने चाशनी में समाये उतने मालपुए आप रखें। तो ये देखिए इस तरह से चाशनी में हम इसे डुबो देंगे और एक मिनट के लिए इसे इसी तरह रहने देंगे।
तो ये एक मिनट हो चुकी है तो हमारे ये मालपुए जो है वो चाशनी अच्छे से सोख कर ली है। तो इसे हम दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे और इसी चाशनी में हम तैयार किए हुए दूसरे मालपुए रख लेंगे। तो ये चाशनी का और ये मालपुओं का परफेक्ट मेजरमेंट के साथ मैंने आपको बताया है। अगर एक्स्ट्रा चाशनी बचेगी तो फिर वो वेस्ट हो जाएगी, इसलिए इसी तरह थोड़ी थोड़ी चाशनी में आप मालपुए डिप कर लें। तो ये देखिए दूसरे मालपुए भी बन के रेडी हो गए हैं। तो इसे भी हम निकाल के चाशनी में रख लेंगे एक दो मिनट के लिए और उसके बाद इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे एक प्लेट में रख लिए। ऊपर से डालेंगे बादाम पिस्ता की कतरन और सर्व करेंगे। तो ये देखिए mango flavour के मालपुआ यानी कि मैंगो पैनकेक बन के रेडी है। बिल्कुल कम समय में और घर में ही रखी चीज़ों से बन के रेडी हो गई है। तो अगर घर पे कोई गेस्ट आते हैं तो, तो इसे आप रबड़ी के साथ सर्व कर दीजिए। एकदम बढ़िया से बढ़िया महंगी मिठाई को भी टक्कर देने वाली ये होममेड मिठाई बनके रेडी है। तो फ्रेंड्स आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे एक लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.